आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि पिछले माह प्रदेश में हुए किसान आंदोलन को षड्यंत्र पूर्वक हिंसक आंदोलन में बदला गया। वहीं नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने हिंसा में कांग्रेस का हाथ होने से इनकार किया। गृहमंत्री भूपेन्द्र सिंह ने कहा है कि राज्य सरकार मंदसौर जैसी घटनाओं के लिए स्पष्ट मुआवजा नीति बनाने पर विचार करेगी। भोपाल में कल से एड्स पर दो दिवसीय क्षेत्रीय कार्यशाला शुरू होगी और राज्य के कई क्षेत्रों में एक बार फिर बारिश का दौर शुरू हुआ। अब समाचार विस्तार से। आज लोकसभा की कार्यवाही पहले स्थगन के बाद दोबारा शुरू होने पर विपक्षी दल कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, वामदल, राष्ट्रीय जनता दल और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के सदस्यों ने सदन से वॉकआउट किया। शून्यकाल के शुरू होते ही कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने किसानों की स्थिति और उनके द्वारा की जा रही आत्महत्या पर तुरंत चर्चा कराने की मांग की। अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने स्थगन प्रस्ताव नामंजूर करते हुए कहा कि इस मुद्दे पर नियम एक सौ तिरानवे के तहत सदन में चर्चा कराई जाएगी। संसदीय कार्य मंत्री अनंत कुमार ने भी विपक्षी सदस्यों से कहा कि सरकार किसानों के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है, लेकिन असंतुष्ट विपक्षी सदस्यों ने सदन से वॉकआउट किया। राज्यसभा में अनेक विपक्षी सदस्यों ने उनके वेतन और भत्तों में वृद्धि के लिए सरकार से समुचित कदम उठाने की मांग की। शून्यकाल में यह मुद्दा उठाते हुए समाजवादी पार्टी के नरेश अग्रवाल ने कहा कि मीडिया और लोगों में ये भ्रामक राय बनी हुई है कि सांसदों को भारी वेतन और भत्ते मिलते हैं, ये सच नहीं है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज कहा कि जून माह में प्रदेश के कुछ हिस्सों में चल रहे किसान आंदोलन को षड्यंत्र पूर्वक ढंग से हिंसक आंदोलन में बदला गया। राज्य विधानसभा में इस मुद्दे पर स्थगन प्रस्ताव के तहत हुई चर्चा का जवाब देते हुए उन्होंने आरोप लगाया कि चार जून को दो किसान संगठनों के साथ उज्जैन में हुई उनकी बातचीत तथा मांगे माने जाने के बाद आंदोलन अचानक उग्र हो गया। शांतिपूर्ण चल रहे आंदोलन में कांग्रेस ने आग लगाने का काम किया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के दूसरे और तीसरे दर्जे के नेताओं ने हिंसा फैलाई। श्री चौहान ने कहा कि इस मामले की न्यायिक जांच में आए तथ्यों के बाद अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। उन्होंने कहा कि इस मामले में पूरे तथ्यों को आने दें। मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने किसानों के लिए रोज कुछ न कुछ सोचकर काम किया है। उन्होंने कहा कि मध्यप्रदेश का किसान हिंसक नहीं है। उन्होंने बताया कि मंदसौर में पिछले छह महीनों के दौरान अफीम, डोडा चूरा और अन्य मादक पदार्थ के तस्करों के खिलाफ कार्यवाही कर उन्हें जेल में बंद किया गया है। 108 लोगों को जिला बदर किया गया है। श्री चौहान ने कहा कि हरेक आत्महत्या त्रासद होती है, उसे गलत ढंग से प्रस्तुत नहीं करना चाहिए। श्री चौहान ने अपनी सरकार द्वारा किसानों के हित में किए गए कार्यों को भी गिनाया।
नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने राज्य विधानसभा में किसानों के मुद्दे पर हुई चर्चा में बोलते हुए कहा कि किसान आंदोलन में कांग्रेस का हाथ नहीं था। उन्होंने कहा कि किसान दुखी था, उसने आंदोलन किया और ये आंदोलन भड़क गया जिससे हिंसक घटनाएँ हुई। उन्होंने कहा कि एक जून से यह आंदोलन चल रहा था, लेकिन छह जून की दोपहर तक किसी को इसमें कांग्रेस का हाथ दिखाई नहीं दिया। उन्होंने मुख्यमंत्री से सवाल किया कि राज्य में किसानों के हित में योजनाएँ तो बहुत हैं, लेकिन उनका क्रियान्वयन कहाँ है। उन्होंने मंदसौर की घटना के लिए इंटेलिजेंस की नाकामी को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने सवाल किया कि यदि सरकार किसानों की हितैषी है तो राज्य सहकारी संस्थाओं का ढांचा क्यों चरमरा गया है। गृहमंत्री भूपेन्द्र सिंह ने आज विधानसभा में आश्वासन दिया कि विशेष घटनाओं के संबंध में प्रदेश में प्रभावितों को मुआवजा संबंधित प्रावधान पर विचार किया जाएगा। प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस विधायक मुकेश नायक द्वारा मंदसौर गोलीकांड की घटना में मारे गए आंदोलनकारियों को मुआवजा दिए जाने संबंधी सवाल के जवाब में श्री सिंह ने ये बात कही। श्री नायक ने सरकार से जानना चाहा था कि क्या प्रदेश में मंदसौर जैसी घटनाओं के संदर्भ में कोई मुआवजा नीति है या मुआवजा दिया जाना मुख्यमंत्री या सरकार के विवेक पर निर्भर है। राजस्व मंत्री उमाशंकर गुप्ता ने कहा है कि राज्य में पहले आए पहले पाए के आधार पर जमीनों की नपती होगी। राज्य विधानसभा में भाजपा के मोहन यादव के एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश में सीमांकन के मामलों की स्थिति वेबसाइट पर देखी जा सकती है। दो जून से ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू हो गई है। श्री गुप्ता ने कहा कि सीमांकन व्यवस्था को भी लोक सेवा के दायरे में लाया जाएगा, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगेगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन की नेता मेघा पाटकर और सरदार सरोवर डूब प्रभावित लोगों को पुलिस ने आज भोपाल में हिरासत में ले लिया। ये सभी आज विधानसभा का घेराव करने के इरादे से भोपाल पहुँचे थे। इन्हें भोपाल स्टेशन पर ही रोक दिया गया। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal पेज पर सुने जा सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी संसदीय दल की बैठक में आज नई दिल्ली में वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी को लागू किए जाने से आम लोगों को होने वाले लाभ के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई और कहा गया कि इससे देश में विकास को गति मिलने के साथ ही व्यापार को बढ़ावा मिलेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में यहाँ संसद भवन परिसर में हुई इस बैठक में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने जीएसटी के लागू होने से आम लोगों को होने वाले लाभ की जानकारी देते हुए कहा कि इससे देश में एक कर प्रणाली को हो गई है और इससे व्यवसाय में आसानी होगी और विकास की गति को तेज किया जा सकेगा।
राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन, केंद्रीय लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और मध्यप्रदेश राज्य एड्स नियंत्रण समिति द्वारा संयुक्त रूप से 20 और 21 जुलाई को भोपाल में क्षेत्रीय कार्यशाला आयोजित की जा रही है। कार्यशाला में श्रम जगत में एचआईवी एड्स से संबंधित गतिविधियों को सम्मिलित करने के लिए रणनीतियों एवं अनुभवों का आदान प्रदान किया जाएगा। कार्यशाला में गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्यप्रदेश राज्य एड्स नियंत्रण समितियों के आईईसी और मेन स्ट्रीमिंग अधिकारियों के साथ ही औद्योगिक इकाइयों और संगठनों के प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। सहायक उप निरीक्षक कंप्यूटर, प्रधान आरक्षक कंप्यूटर एवं आरक्षक संवर्ग भर्ती वर्ष 2017 के लिए 20 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन किए जा सकते हैं। पूर्व में मध्यप्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा ऑनलाइन आवेदन के लिए अंतिम तिथि सात जुलाई थी, जिसे बढ़ाकर अब 20 जुलाई कर दिया गया है। इच्छुक आवेदक कियोस्क के माध्यम से कल तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शासन के निर्देशानुसार प्रदेश में नियोजित सभी श्रमिकों को नियोक्ताओं द्वारा वेतन का भुगतान बैंक खाते के माध्यम से या चेक के माध्यम से किया जाए। इस संबंध में पिछले 30 जून को गजट नोटिफिकेशन हो चुका है। श्रम विभाग के सभी अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि शासन के इस निर्णय की सूचना श्रमिक संगठनों के पदाधिकारियों को भी दी जाए। राज्य के कई हिस्सों में एक बार फिर अच्छी बारिश का दौर शुरू हो गया है। पिछले 24 घंटों के दौरान जबलपुर, होशंगाबाद और इंदौर संभागों में कई स्थानों पर तथा शेष संभागों में कुछ स्थानों पर बारिश हुई। पचमढ़ी में 12 सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई। वहीं खंडवा में 9, छिंदवाड़ा और सिवनी में सात सात सेंटीमीटर, बरेली में छह और हरसूद में पांच सेंटीमीटर बारिश हुई। राजधानी भोपाल में भी आज सुबह से ही रुक रुक कर अच्छी बारिश हुई, जिससे नगर का मौसम सुहाना हो गया है और लोगों को गर्मी और उमस से राहत मिली है। मौसम केंद्र ने कल सुबह तक होशंगाबाद संभाग और भोपाल, सीहोर, रायसेन, खंडवा, बुरहानपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, इंदौर, विदिशा और नरसिंहपुर जिलों में कुछ स्थानों पर भारी वर्षा की चेतावनी दी है। वहीं खंडवा, बैतूल, रायसेन, छिंदवाड़ा, सिवनी, नरसिंहपुर और होशंगाबाद जिलों में भारी बारिश से निचले हिस्से डूब जाने का अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान राज्य के अन्य स्थानों पर भी बारिश होने का अनुमान जताया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मंडला नगर पालिका परिषद के लिए आम निर्वाचन की प्रक्रिया शुरू हो जाने से 24 वार्डों में उम्मीदवारों द्वारा जनसंपर्क का दौर शुरू हो चुका है। मुरैना के रसौधना ग्राम पंचायत में बिना सड़क बनाए ही सरकार के खजाने से 35 लाख रुपए निकाल लेने के मामले में छह आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। छिंदवाड़ा में नगरीय निकाय आम निर्वाचन के अंतर्गत छह नगरीय निकायों में शांतिपूर्ण निर्वाचन के लिए बत्तीस सेक्टर ऑफिसर नियुक्त किए गए हैं। रायसेन जिला प्रशासन ने लोक सेवाओं के प्रदाय की गारंटी अधिनियम के तहत प्राप्त आवेदन पत्रों का निर्धारित समय सीमा में निराकरण न करने पर अनुविभागीय दंडाधिकारी सहित दस अधिकारियों को नोटिस जारी किया है।
सेना द्वारा विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए सीहोर में पांच से तेरह अक्टूबर दो हजार सत्रह तक भर्ती रैली आयोजित की जाएगी। भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 21 जुलाई से 19 सितंबर तक आर्मी की वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in पर किए जा सकते हैं। और शाजापुर में आज खेल और युवा कल्याण विभाग द्वारा जिला स्तरीय युवा उत्सव का आयोजन हुआ। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि पिछले माह प्रदेश में हुए किसान आंदोलन को षड्यंत्र पूर्वक हिंसक आंदोलन में बदला गया। वहीं नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने हिंसा में कांग्रेस का हाथ होने से इनकार किया। गृहमंत्री भूपेन्द्र सिंह ने कहा है कि राज्य सरकार मंदसौर जैसी घटनाओं के लिए स्पष्ट मुआवजा नीति बनाने पर विचार करेगी। भोपाल में कल से एड्स पर दो दिवसीय क्षेत्रीय कार्यशाला शुरू होगी और राज्य के कई क्षेत्रों में एक बार फिर बारिश का दौर शुरू हुआ। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।